तादु संद के दुम रखवारे असुरिदि गंबज राम पुरारे अश्क सेत नवनिद के लाता असुवर दीन जान की माता राम रसायन तुमरे पासा सदारो रगुपत के दार तुमरे बजन राम जी को पावे जनम जनम के खुट के सिरावे अंतकान रगवर पुर जाई जाजन हर भगत काई और देवता जित नदरए अनुमत से सर्व सुख करई संकट कट मिदे सब पीना जो सुमरे अनुमत बलभी जै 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 अनुमान पुसाई करपा करो पुरुदेव किनाज जो सत्वाद पाठ कर कोई जो ट्रै बंद आँ सुख कोई जो या पड़ अनुमान चालिसागो इसे पिसागी कोई सुलसी रास सदाहरी चे राती जैना ते दै माते राप वन तनै संकट अरना मंगल मूरद रोड रामन कन सीता सैथ विजै पसव सुरभो चिया पर राम चंड जिति जै अवन सुच्छन मूमान जिति जै पुलो बैसब संतनी पीजै जै जै स्री ताराम अरिही ओम इदं मिष्टर्भी जक्रवे टेकानित देपनम् आप दाम अपहरतारं दातारं सर्वचंपदां लोका बिरामं स्री नामं भूयो भूयो नमाम्यां ध्यानार्ति अच्छत पुष्पान समर्पयामी स्री सीपुनान पुर्षोत्तमाय नमां स्री सीधाराम जुंद्राप्यां नमां अरियों गंधत्वाराम दुरागर्षाम नित्यपुष्टां करिश्णिंग जेश्वरिं सर्वभूतानां आप्यो पहवेश्रियंग गंधं समर्पयामी पुष्पं पुष्पमालां ओमो कदिही प्रतिमोरद्वं पुष्पवती प्रशोवरी अश्वादी वसजित्वरी पीरूता पार विष्णवाः पुष्पं पुष्पमालां समर्पयामी स्री पुरान पुरुषोत्तमाय नमां अरिहयों योनित्यमक्चुतपदां पुष्पमरुप्मभ्यामो अतस्तितरानित्रनायमेने अस्ना गुरूर्बगवतोषत येकशिंदो रामानुजस्चरणवशरणंप्रपते मातापितायुवतयस्तनयाविभूते सरभंगदेवनियमेनमदन्वयानां आदस्यनागुणपतिर्वकुलाबिरामं स्रीमत्ततंग्रयुगदंप्रणमामे मूर्द्रान् भूतंतरश्यमातापयःद्रान्त स्रीभक्तिशारकुलसे करयोगिवान् भक्तांग्रिरेडुपरकालयतिंद्रमिस्त्रान् स्रीमत्तरांपुषमुनेंप्रणतोष्मनित्यम् गुर्मुकमरदित्याप्राः वेदानसेसान् नर्पतिपरिकृत्यम् वुल्कमादातुकामह स्वस्वर्ममरवध्यम् रंकनातस्यताक्षा दिल्यपुरतिलकंतं विष्णुचित्तं नमामी हर्स्मर्थेष्रिकमस्मधियपरमाचार्यानसेसान्गुरुन् स्रीमलक्ष्मडयोगि पुंगवमह पूडो मुनिम्यामुनं रामं पर्म विलोचनं मुनिबरं नातं सठतिशिनं सेनेसं स्रियमिंदिरासाचरं नारायनं संस्रये बेदांत जेशिक कटाच्ष विवेद भूदं कांतो भयंत यमिनाकरुणईक पात्रं बस्सान्नवायमनवत गुणेरुपेतं बक्त्यावजामि परवादि भयंकरायं सांडिल्या वयवं सवारित बिदुम् स्रीकोशले सार्चकं बेश्वक्सेन यतिंद्रदेशिक पतत्वंदार विंदास्रितं स्वाचार्ये शुयताव जगत् गुरुबरे स्रीरामनारायने नेत्यं सक्तमतिं जगत् गुरुबरं स्रीवासुदेवं बजे स्रीमरकर्ष्यपगोत्रलत्ययनुसं विद्या विभूशोनतं सच्छास्त्राणवपारगाम विदुषां मान्यम् मनोकस्रियं स्वाचार्ये शडगुruί भुदवारे स्री भासुदेवे रतं मmotherष्यपवand जगत् गुरुमVINिभर्म्पडोंस्री रागवार्यं गुरुम् स्रीमते रम्धा मत्रमुनें द्रायम आत्मने स्रीरंगवशने वुयानित्या-srirिनित्यमंगलं मंगलम् यतिराजाय स्रीभाष्यामृत दायने सौलभ्यपरिपूनाय महपूनाय मंगलम् मंगलम् गुरुवर्याय मंगलम् गुणसिंदवे बाद वीधिकरायाय नित्यस्री नित्यमंगलम् जयत्तद्राग्पनिराज अवतारमने प्रवलपासंगतमो अरणभानो बिजयी भाव बिजयी भाव बिजयी भाव आरति राम ललाकी कीजे आरति राम ललाकी कीजे अपनो जनम सुखर कर लीजे अपनो जनम सुखर कर लीजे स्रीत सिरत को परम दुनारो मैया की अपियन को तारो मित्रन के प्राण सो प्यारो मित्रन के प्राण सो प्यारो दिने पर प्राण निचावद कीजे दिने पर प्राण निचावद कीजे आरति राम ललाकी कीजे आरति राम ललाकी कीजे भरति लाले को जेतो भाईया भरति लाले को जेतो भाईया रागव करी करी बोलत मैया परम मुदिते मलेते बलाईया यहे चब नैनन में पर लीजे आरति राम ललाकी कीजे आरति राम ललाकी कीजे भरति लखने ली पूसूदन ब्राता भरति लखने ली पूसूदन ब्राता सकन संग के लद सुखदाता दुल्राबती को शिया माता दुल्राबती को सिल्या आता अपनों सरवस्त दिने को दीजे अपनों सरवस्त खाने को दीजे आरति राम ललाकी कीजे आरति राम ललाकी कीजे स्री सीताबर जग उचियारो मन्द मन्द मुस कावत प्यारो हसी हसी हेरत प्राण हमारो दीने को दीरक दीरक सुख लीजे आरति राम ललाकी कीजे आरति राम ललाकी कीजे अपनों जनम सुखल कर दीजे अपनों जनम सुखल कर दीजे आरति स्री राम आयन जीती आरति स्री राम आयन जीती इरति करित ललिटसी अपीती इरति करित ललिटसी अपीती आरारतिक्यम जमर्पयामी जलीड शीतली करणं आरारतिक्य अग्रणं पुष्पय देवा बिवंधनंं हरियों जग्नेन जग्नमय जंत देवास्तानि दर्मानि प्रतमान्यासन्ना तेहनाकं मैमाना सजंत यत्रपूर्वे शाक्त्याहा संति देवाहा ओम्राय रामगत्राय रामचंग्राय वेधसे रगुनाधाय नाथाय सीताया पत्ये नमानापदाम पहरतारं दातारं सर्वसंपदां लोका भिरामं स्री रामं भूयो भूयो नमाम्यहं मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयावनी श्री पुरान पुरुषो तमाय नमा स्री सीताराम चंद्राब्याम नमा बोलिये स्री सीताराम चंद्र भगवान की स्रीय योद्यानात भगवान की स्री राम गता ग्यान महा यज्य की शत्य शनातन बैदिक धर्म की अखंद भारत भर्स की श्री भास्यकार रामानु स्वामी जिमाराज की श्री मजगत गुरु श्वामी जिमाराज की जै जै सीताराम जै सियाराम श्री राम कता सिर्वन करने आए सबी सरत हालु भक्तों को शादर जै सियाराम सबी स्रत्धाली भक्तों शिनिवेधन अपने अपने स्थान पर विराजमान हो जाएं श्रिम ज्यगतिगरूरामानुजाचारी पुझी स्वामी जी के श्री चनलों में शादर बंदन नमन पूर्जी श्वामी जी के स्री मुख से हम सब लोग भगबान की पावन कथा सिर्वन करें इससे पूर्वो मै कुछ महान भावो को मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगा स्री रस्मी दिवेदी जी आप से निवेदन आम मंच पर आकर पुर्जी श्वामी जुको पुषपहार भेटकर अंगवस्त्र आसीर बाद सरूप ग्रेंड करें स्री जयन्त खन्नाजी समासेवी स्री जयन्त खन्नाजी आप सेवी निवेदन आप भी मंच पराकर पुझ श्वामीजु को पुष पहार भेटकर आसिरवात प्राप्त करें स्री भगवंत सिंग बगेल जी अध्यक्ष रीवा लाइन से नेत्रिच किस साले आप से भी निबेदन आप भी मंच पर आकर पुझ श्वामी जी को पुष पहार बेट कर आसिरवात प्राप्त करें स्री सिव प्रशाद प्रधान समाज से भी आप से भी निवेदन आप भी मंच पर आकर पुझ श्वामी जी को पुष पहार बेट कर आसिरवात प्राप्त करें स्री शंतोष मिस्र जी श्री शंतोष डाक्टर शंतोष मिस्र जी जोद साचारी आपसे भी नवेदन आप भी मंच पर आकर पुझ श्वामी जी को पुश पहार बेट कर आसिरवाद प्राप्त करें श्री दिनेश गौतम जी बिलाई से पधारे स्री गार के मिस्र जी आपसे भी नवेदन आप भी मंच पर आकर पुझ श्वामी जी को पुश पहार बेट कर आसिरवाद प्राप्त करें बिलाई से पधारे गार के मिस्र जी श्री दिनेश गौतम जी दिनेश गौतम जी आप से भी नवेदन आप भी मंच पराकर पुझ्य श्वामी जी को पुष भार बेट कर आशिर बात पराप्त करें श्री प्रभूत ब्याश्ची आपसे भी निवेदन आप भी मंच पर आकर पुझ्जी श्वामी जी को पुश्पार बेटकर आसिर बात प्रात करें स्री प्रकाल श्वूने जी उर्फ चिंटु जी आपसे भी निवेदन आप मंच पर आकर पुझ्जी श्वामी जी को पुश्पार बेटकर आसिर बात प्रात करें बिवेक दूबे जी आपसे भी नवेदन आपी मंच पराकर पुझ श्वामी जी को पुष पहार बेट कर आशिरबात पराप करें बियल अक्रवाल जी आपसे नवेदन आपी मंच पराकर पुझ श्वामी जी को पुष पहार बेट कर आशिरबात पराप करें मैंने जिन महान भावो का नाम लिया है उनसे निवेदन से ग्राथ से ग्रमंच पराकर पुझ श्वामी को पुष पहार भेट कर आशिरबात प्राप्त करें जैश्यराम आये इस क्रम को यही पर विश्राम देते हुए पुझ श्वामी जी के स्री श्रनों में शाधर बंदन करते हुए निवेदन हम समको भगवान की पावन कथा स्रवन कराने की करपा करें और हमारे जो भी कारिकरता बंदू है वो सजक्ता से इस कथा बिवस्ता को बनाई रखेंगे कोई भी व्यक्ति आगे आकर के ना प्रशाद चड़ाएं जो भी लोग आते हैं उन्हें सांती पूर्वक बीच में ही बैठा दें जैश्यराम जैश्यराम नारें नारें श्री वालमी की भगवान की श्री वेद अप्याश भगवान की श्री गुस्वामी तुलसीदास जी महाराज की श्री भाष्यकार रामानु स्वामी जी महाराज की, सब संतन की, सब भक्तन की, सत्य सनातन वैदिक धर्म की, अखंड भारत वर्ष की, जै जै सीताराम। हरी ही ओम, तच्छन जोराग ब्रणी महे, गातुम जद्न्याय गातुम जद्न्य पतये, दैवी स्वस्तिरस्तुनह, स्वस्तिर मानुशे भ्यह, दूर्धं जिगातु भेशजं शन्यों अस्त्तिपदे संचतुस्पदे, विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव, जद भद्रम तन्न आसुव, रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेधसे, रगुनाथाय नाथाय सिताय अपतये नमह, रामं रामानुजं सीतां भरतं भरतानुजं, सुप्ग्रीवं बायुसुनुम् चप्रणमामि पुनपुनः, नमोस्तु रामाय सलक्ष्मनाय देव्यय चतस्यय जनकात्म जायय नमोस्तु रुत्रेंद्रयमानि नेभ्यो, नमोस्तु चंद्रारुकमरुद्गने भ्यह, चरितं रगुनाथास्य शतकोटि प्रविस्तरं, एक एक मक्षरं प्रोक्तं महापातकनाशनं, पुजंतं रामरामेती मदुरं मदुराक्षरं, आरुयक विता शाखां बंदे वालमी किकोकिलं, यह पिवन सततं रामचरिता मृतसागरं, अत्रप्तस्तं मुनिंबंदे प्राचेतसमकल्मशं, गोश्पदी कृतवारीशं मसकी कृतराक्षसं, रामायन महामालारत्नं बंदे निलात्मजं, अंजनानंदनं वीरं जानकी शोकनासनं, कपीश मक्षहंतारं बंदे लंका भयंकरं, वैवेही सहितं सुरद्रुमतले हैमे महामंडपे, मध्धे पुष्पकमासने मणिमये वीरासने सुस्थितं, अग्रे वाचयति प्रभन्यन सुतेतत्तं मुनिभ्यवरं, व्याख्यांतं भरता दिभेवर्वतं रामं भजेश्यामलं, आपदाम पहर्तारं दातारं सरवसंपदां, लोकाभिरामं स्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहं, रिग्यजुस्वामरूपाय वेदाहर्णकर्मन, प्रणवोर्गीतवपुषे महास्वसिरसे नमहं, व्यो नित्यमच्चुतपदां गुजयुक्मरुक्मभ्यामोहतस्तदितरानित्रनायमेने, अस्मत्गुरोर्भगवतो स्यदयेकसिंधोह रामानुजस्यचरणवू शरणं प्रपद्ये, शांडिल्या वयवं, शबारिद विधं, शेको सले सार्चकं, विस्वक्षेन यतींद्रदेशिक पदद्वंदार विंदाशितं, स्वाचार्ये सुयतव जगत्गुरुबरे श्री राम नारायने, नित्यम सक्तमतिम् जगत्गुरुबरं श्री बासुदेवं भजे, अस्मत्गुरुभ्यो नमह, अस्मत्परम गुरुभ्यो नमह, अस्मत्सर्भ गुरुभ्यो नमह, श्री मते रामानु जाय नमाह, श्री परां कुछ परकाल यतिवर बर्बर प्रतिवादि भीकर गुरु भ्यो नमाह, श्री जानकी कांत स्मरणं श्री राधा कांत स्मरणं संतपूर्वाचारिया सहायाह बोलिये स्री सीताराम चंद्र भगवान की श्री राधा कृष्टन भगवान की, श्री हनुमान जी महाराज की, श्री लक्ष्मन बाग समस्थान की, श्री राम गठा महोट सब की, सब संतन की, सब भक्तन की, श्री भाष्यकार रामानु स्वामी जी महाराज की, जै जै सीताराम। अगे बगवान को स्रीशीता राम चंदर जी की मंगल में कथा सुधा का हम सबी लोग श्रुम्ण लाव प्राप्त करें उसके पूर्व कथा की मर्यादा के अंकूल भगवान के मंगल में नाम का शद्धाबत्य के साथ संकेतन कर लें पश्चात भगवान की पावंचरचा अश्रम्र करेंगे सीता राम सीता राम सीता राम जे सीता राम स्था रामlando गशी धार्म कुज़ से राम जे-सितारां सिता राम, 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 सिता रा सीता राम, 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 सीता रा सिता राम, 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 सिता रा मुषी YouTube YouTube Channel प्रहुन के रिख्यर्व के रहाँ hay एंगा के रहा वं रहाँं इन राजयर्व राजाराम, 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 रा सिता राम सिता राम सिता राम के सिता राम सिता राम, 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 सिता रा सीघाराम सीधा detailed Morning , सिताराम सीधा, सिताराम. शीदाराम, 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 शी सिता राम, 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 सिता रा सीथा राम, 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 राम्या सिता राम्या सिता राम्या सिता, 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 राम्या सि सीता राम shee Run सीता राम je सीता राम सीता राम सिता राम जे सिता राम सिता राम, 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 सिता रा श्री सीताराम चंद्र भगवान की श्री हनुमांजी महराज की जै जै सीताराम परमाध्यक्ष अनन्त कोटि ब्रह्मांड नायक सरवेश्थ वरेश्वर पुरान पुरुशोत्तम जानकी जानि धनुष्पाने भगवान शेर गुरंदन भगवान की कथा के सुरशिक्षोता अनन्त बलवंत श्री हनुमां तलाल जी महराज इस पवित्र लक्ष्मन बागतीट के आचारिय स्री स्वामी हरिवंशाचार जी महराज इस कथा में तन्मंधन से पूरे उत्साह के साथ लगे हुए श्री राजिंद्र शुक्ल जी पुरुवंत्री इस पवित्र संस्थान के धर्मा दिकारी श्री दीनानात सास्त्री जी राजिस पांडे जी कथा में पधारे सभी समागत विशिष्ट अतितिगन भगवत कथार अस्रसिक भगवत प्रेम पत्पतिक धर्मान वुरागी सज्जनों शुद्धा मैमाताउं मंच पर विराजमान भगवत भजन पर आयन संत वरंद आचार्य चरण एवं समस्त भक्त वरंद भगवान श्री सीता राम चंदर जी की महती अनुकंपा के फलस्वरू पवित्र चैत्र मास में स्री लक्ष्वन भाग के इस पवित्र प्रांगन में भगवान श्री रगुनंदन की पुन्य गाथा हम सभी लोक्ष्रमन कर रहे हैं आदिकाप्य श्रीमत बालमी की रामयन की माध्यम से भगवान शी राम की भुवन पावनी गौरो गाथा का हम सभी लोक्ष्रमन लाप प्राप्त कर रहे हैं, भगवान की जब विशेश कृपा होती है, तो जीव को सत्संग का सोभाग्य प्राप्त होता है, धन संपत्ति, पुत्र परिवार, अईस्त्वर यकीर्ति, ये तो हमारे प्रारप्त का परिणाम हो, हमारे पूर्वक्रत करमों से निर्मित जो प्रारप्त है, उस प्रारप्त से ही सुख दुख हानि लाव, यश्च अपयश्च समसार में मिलता है, गुर्देव स्री वसिष्ट कहते हैं, कि सुनहु भरत भावी प्रबल, बिलखी कहो मुनिनाथ, आनिला भजीवन मरण, जस अप जस विधिहाथ, ये तो सब विधाता के हाथ में, और विधाता, ये सब कुछ अपने मन से नहीं देते हैं, कि जिसको जो चाहे वो दे दें, कारण पूरवक्रत कर्म होता है, जीव के पूरवक्रत कर्मों को ही कारण बना कर, तक फलस्वरूप, हा निलाव जीवन, मरण, जीव को प्राप्त होता है, तो जीवन की समस्त गतिविधियां, हमारे प्रारब्द का परिणाम, लेकिन सत्संग, भगवान की कथा, ये हमें जीवन में अगर मिले, प्रारब्द का परिणाम नहीं, ये भगवान की क्रपा का परिणाम, भगवान की क्रपा होती है, तभी जीव को सत्संग की प्राप्ति होता है, बिनु सत्संग बिवेक न होई, और राम क्रपा बिनु सुलभ न सुलभ, भगवान की क्रपा होने पर प्रवान जीव को जन्म मरन के चक्र में पुनरपी जनननम, पुनरपी मरनम, पुनरपी जननी जठरे शयनम इस चक्र में ब्रह्मन करते हुए जीव को देखकर जब भगवान को दया आती हुए जीवे दुख्खा गुले विश्णों कृपा का प्युपजायते भ्राम्यमाने स्वकर्मभी अपने कर्मों के परिणाव स्वरूप विविध योनियों में ब्रमन करते हुए जीव को देखकर जब भगवान की करुणा समुच्छलित होती है तब भगवान उस करुणा के परवश होकर उस जीव को सत्संग प्रदान करता है अगर जीवन में सत्संग मिल रहा है भगवान की कथा सुनने को मिल रही है संत महापुरुसों का सानित मिल रहा है तो ये मान लेना चाहिए कि भगवान की करुणा हमारे उपर हो रही है यह कारोणा का प्रमान है, यह Bioان की करोणा का प्रमान है, और Shri Goswami ji Maharaji कहते हैं कि जब भगवांत्र अबी भूत होते हैं, भगवांत्र वजोन करते हैं, तभी जीवको सत्त्तिसंग की पाईए जब द्रवही दीन दयार रागव शार्तु संकति पाईए जेही दरस परस समाग मादिप पाप रासि नसाईए जेही दरस परस समाग मादिप पाप रासि नसाईए जब द्रवही दीन दयार रागव शार्तु संकति पाईए जब द्रवही दीन श्री गोष्वामि पाद केते ही कि जब द्रवही दीन दयार रागव सार्तु संकति पाईए जेही दरस परस समाग मादिप पाप राश्री में साथ तो भगवान की जब करुणा होती है तो तभी जीव को सत्संग की प्राप्ती होती है और यही बाद देवर्षि नारत कहते है श्रीमत भागुत महापुराण के माहात्म में कहते हैं कि भाग्योदये न बहुजन्म समर्जिते न सत्संगमं चलभते पुरुषो यदावई अज्यान हे तुकृतमोह मदान भकार नाशंबिधाय हितदो दयते विवेकः देवर्षि नारत कहते ही जब जीव का भाग्योदय होता है अनेक जन्मों के उसके पुर्ण्या प्रगट होते हैं और भगवान की करुणा समुच्छलित होती है तब जीव को सत्संग की प्राक्ति हो और सत्संग में आकर अज्यान हे तुकृतमोह मदान धकार अज्यान का जो हे तु है मोह उस मोह का विनाश होता है अज्यान हे तुकृतमोह मदान धकार नाशम विधाय तदो दयते विवेकह और मोह के नाश होने पर पर विवेक की उत्पत्ति होती है विवेक क्या है सामान नित्या विवेक का मतलब लोग यही समझते हैं विवेक माने के आनिया जानकारी विवेक का अर्थ है सार और असार में भेद को समझने वाली जो गुद्धी है उस गुद्धी का नाम विवेक है सार क्या है असार क्या है ग्राहिय क्या है अग्राहिय क्या है क्या त्याज्य है क्या ग्राहिय है इसका अंतर करने वाली जो बुद्धी है उस बुद्धी का नाम विवेक है सारा सार कानिरने करने वाली बुद्धी विवेक है जिसको कहते हैं ख्षीर नीर विवेक केते हैं हंस जो होता है हंस के सामने कटोरे में दूद और पानी मिला करके रख दो तो केते हंस उस कटोरे में अपनी चोच डाल कर दूद दूद पी लेता है पानी पानी छोड़ दे सार को ग्रहन कर लेता है असार को छोड़ देता इसी प्रकार संसार में सार क्या है इसे समझ करके ग्रहन कर ले और असार को छोड़ दे उसी को हंस कहते हैं उसी को परमहंस कहते हैं उसी को परमहंस कहते हैं ये भगवान के भक्त ज्यानी महापुरुष परमहंस क्यों कहला रहे हैं आजकल तो लोग परमहंस का मतलब समझते हैं, जो मनमाना आचरन करें वो परमहंस, क्या महराज रहा है, सादू समाज में सिष्ट आचार म्योहार, पवित्रता अपवित्रता के विवेक को भूल कर मनमुखी आचरन करने लग जाए, तो लोग कहते हैं, महराज वो तो परमहंस हो गए, तो इसको परमहंस नहीं कहते हैं, आचार विचार का कभी त्याग नहीं करना चाहिए, आचार प्रभु धर्मह, धर्मस प्रहुरत चुता, आचार ही परमधर्म, और हमारे इस्त्री संप्रदाय में तो आचार का इतना महत्व है, कि इस संप्रदाय का नाम ही आचा कि हमारे यहां आजार का इतना महत्वा है हर चीत पर विचार क्या खाना है क्या पीना कपड़े कैसे पहनने कृश करने के योग्य है क्या चुने के योग्य नहीं है इन समस्त विश्यों पर विचार करते हुए सास्त्र के आलोक में कर्म करना यही हमारे संपदाय का सिध्धांत और आचार से हीन व्यक्ति हो तो कितना भी वेद वेदान तो वो पढ़ले उसका कल्यान नहीं होता महरा वेद ब्याष्री कहते हैं आचार हीनम नपुनंत वेदाह देखते आचार से हीन हो और बैध पढ़े रामयन पढ़े बोले ना रामयन उसकी रख्षा करेगा ना वेद उसकी रख्षा आचार ही नम नपुनंति वेदा यद्यप्यधीताह सहसट धिरंग गई है छा अंगों के सहित वेदकाद देन कर ले लेकिन आचार संपन नगर नहीं है तो चारो वेद और छे अंग मिल करके भी उसकी रक्षा नहीं कर सकते हैं आचार का महत है आज बड़ी विडम्बना है कि हम अपने सनातन वैदिक धर्म के आचार को भूलते जा रहे हैं खड़े खड़े खाना खड़े खड़े पीना खड़े खड़े मूत्रादि का त्याग करना कहीं भी खा लेना कहीं भी बैठ जाना जूते चप्पल पहन करके खाना रसोई में भी अस्परशा अस्परश का विवेक भूल कर बोटलिंग बोटलिंग और टोटलिंग करने में ही लगे हुए इसी में जीवन जा रहा है कि कहने का भाव कि जब तक हम आचार विचार संपन्न नहीं होंगे तब तक हमारा अंतहकरण शुद्ध और जब तक अंतहकरण शुद्ध नहीं होगा तब तक निस्त्रेयस की प्राप्ति नहीं होगी कल्यान की प्राप्ति नहीं होगी वेदव्यास जी कहते हैं कि मन शुद्धि विहीनानाम निस्कृतिस्च कथम भवे मन की अगर शुद्धी नहीं हुई तो निस्कृति की प्राप्ति कल्यान की प्राप्ति नहीं हो सकते मन शुद्ध विहीनानाम निस्कृतिस्च कथम इसलिए बार बार भगवान की कथा को श्रमण करना चाहिए सपसंग में जाना चाहिए सपसंग में जाने पर ही ज्ञान की प्राब्ती हो हो ऐसे ही आपको कहा जाए बेद बेदानत पढ़ कर के छास्ट्र के पत्वम PDF चलो तो कितना कठिन है, सब काम छोड़ करके चलो, बेद पढ़ो, रामायण पढ़ो, गीता पढ़ो, और पढ़ने के बाद फिर निर्णे करो कि इसमें करना क्या है, और सास्त्र कितने हैं, बहुले अनन्त सास्त्र हैं मारा हैं, और अनन्त विद्याएं कितना पढ़ करके आप समझ पाओगे, अनन्त सास्त्रम बहुलाश्य विद्या, नईको रिशरियस्वच प्रमानम धरवस्य तत्वम निहितम गुहायां महा अजनोजेन गता सपन्धा, तो आप पढ़ करके सारे तत्व का निर्णे करें, इतना समय कह है, क्यों? बोले दुनिया के इतने प्रपंच हैं, आपको इतना कहां समय मिलेगा कि आप बेद पढ़ो, रामायन पढ़ो, गीता पढ़ो और फिर पढ़ करके उसके अनकूल आचरन करने का निर्णे करो, इसलिए गोस्वामी जी महाराज कहते हैं, समय बहुत कम है, अल्प अल्पतो अवधि जीवता में बहु सोच पोच, करिवे को बहुत कुछ काह काह कीजिए, पारना पुरानन को बेदों को अन्त नहीं बाणी तो अनंत मन कहां कहां दीजिए, काब्यकी कला अनंत छंद को प्रबंध बहु, रागतो रसीली रस कहां कहां पीजिए, सब बातन की एक बात तुलसी बताये जात, जनम जो सुधारा चाहो राम नाम लीजिए, सब पढ़ करके समझ करके फिर करना कितना कठिन है, तो क्या करें, बोले सत्संग में आ जाओ, बना बनाया माल मिल जाएगा, न बेद की पोथी खोजनी पड़ेगी, न रामायन की पोथी खोजनी पड़ेगी, संतों ने आचारियों ने पढ़ करके अनुभव करके जो निसकर्ष निकाला है, वो निसकर्ष वो मखन आपको प्राप्त हो जाएगा, न गाय पालने की जरुवत पड़ी, न दोद्दोहने की जरुवत पड़ी, न दही जमाने की जरुवत पड़ी, न मन्थन करने की जरुवत पड़ी, बना बनाया मक्षन आपको मिल गया, ये सत्संग का प्राप्त हो जाती है, इसलिए सत्संग की अपूर बमहिमा कही और भ बेद सेधाओ भूजुए schema श्री रखुनातिर जी की पावन सन्यदी में इस लक्ष्मनभाग पुवित्र पीठ के प्रांगण में विराजमान होकर उस्री मत बालमी की रामयन के मात्धिक भूजुद के पावन चरित्र को श्रमन करें बालमी की रामयनா? बेदा अवतार है चारों वेद ही mm कि रामायन के रूप में अवतरित हुए बेद प्राचेग साधization साख्षाइअ नाव घ्रांत मना वेद ही प्रचीत महरसी के पुत्र प्राचेतस मालमीक के द्वारा रामायन के रूप में अवतरित हुए और रामायन का एक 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 अक्षर हमारे महान से महान पातक को पाप को नश्ट करने बागा है महरशिब आलमीक ने भगवान शी राम की मंगलमई गाथा का बर्णन किया कल के प्रसंग में आप सभी लोगों ने सुना अयोध्या में भगवान चार-चार रूपों में प्रगट हुए क्रत्वात्मानम् चतुर्विधम् पितरम् रोचयामास तदा दसरतं रिपम् श्री दसरत्जी महराज को पिता बनाकर भगवान चार-चार रूपों में अयोध्या में प्रगट हुए राम लक्षमन भरत सत्रुग्न के रूप मारानी को शिल्यानिया भगवान श्री राम को जन्म दिया और भगवान श्री राम के प्रगट होने के अठारह घंटे बाद स्री भरत जी का प्रादिर भावगी राम जी के प्रगट होने के अठारह घंटे बाद जब पुष्य नक्षत्र आया है तो पुष्य नक्षत्र के मीन लक्न में भरत जी महराज का प्रादिर भावगी पुष्य जातस्तु भरत मीन लक्ने प्रसन धी पुष्य नक्षत्र में मीन लक्न में स्री भरत जी का प्रादुर्भाव हुए और भरत जी के प्राकट के छे घंटे बाद सुमित्रा जी ने सुंदर दो पुत्रों को जन्म दिया सार्पे जातव तुसव मित्रि ही सार्प नक्षत्र में जिस नक्षत्र के देवता सर्प हैं ऐसे नक्षत्र में श्री लक्ष्मन जी का और सत्रुम्न जी का प्रादुर्भाव हुए सार्प नक्षत्र माने सलेशा नक्षत्र पुनर्वसू के बाद कुस्य और कुस्य के बाद सलेशा तो सलेशा नक्षत्र में लक्ष्मन जी और सत्रुम्न जी प्रगट उए सार्पे जातव तुसो मित्रिहिं कुलीरे भिदिते रवव। सलेशा नक्षत्र सलेशा का मतलब होता है सलिष्ट सलिष्ट माने जुड़ा हुआ इसलिए जुडवां बालक पैदा हुआ उस नक्षत्र का ये प्रताब था तीनों भाईयों के चारों भाईयों के नक्षत्र राम जी का नक्षत्र पुनरवसू भरत जी का पुश्य और सत्रुग्ण जी का और लक्ष्मन जी का सार्प नक्षत्र सलेशा नक्षत्र जिस नक्षत्र में जिसका जन्म होता है उस नक्षत्र का बहुत बड़ा प्रभाव होता है राम जी पुनरवसु में प्रगट वे तो पुनरवसु का मतलब क्या है उले पुनह बसाने वाला जो पुनह बसा दे उसको कहते हैं पुनरवसु रावन के आतंक से जो लोग उजड़ चुके हैं रावन ने जिनको बेघर कर दिया है उन भक्तों को बसाने के लिए भगवान आये हैं इसलिए पुनरवसुनक्षत्र में और भरत जी बोले भरत जी सबका पोशन करने के लिए आये बिस भरण पोशन कर जोई ताकर नाम भरत असो होई इसलिए भरत जी महराज पुष्य नक्षत्र में प्रगट पुष्य का मतलब पोशन करने वाला और सारपे जातव तुसव मित्र ही सारप नक्षत्र में सुमित्लानंदन प्रगट जिसके देवता सर्प हैं क्यों बोले जो प्रगट हो रहे हैं वो सरप राज हैं कौन बोले लक्ष्मन जी महराज लक्ष्मन जी सेश नाग हैं सरपों के अधीस्वर हैं इसलिए सारप नक्षत्र में इनका प्रादुरुभाव हुआ और इनके अनुज़ सत्रुग्न जी महराज भी सार्प नक्षत्र में ही प्रगट होते हैं यह नक्षत्र का प्रभाव है सुन्दर चैत्रमास बसंत रितु यह बसंत रितु में भगवान का प्रादुर भाव क्यों हुआ तो संत जन कहते हैं कि रितु बसंत बस अंतरामसु रितु बसंत बस अंतरामसु